नमस्कार, मैं श्वेता पंत और आप देख रहे हैं HCN News. आम आदमी को सरकार की तरफ से बड़ी राहत मिलने की उम्मीद है। जी हां, जीएसटी काउंसिल की 31वीं बैठक दिल्ली के विज्ञान भवन में शुरू हो गई है। बैठक की अध्यक्षता वित्त मंत्री arun jaitley कर रहे हैं। उम्मीद जताई जा रही है कि जीएसटी काउंसिल की बैठक में कई प्रोडक्ट पर GST को 28% से घटाकर 18% या फिर इससे भी कम किया जा सकता है। परिषद वाहनों के टायरों पर GST दर को 28% से घटाकर 18% कर सकती है। जीएसटी परिषद की विज्ञान भवन में चल रही बैठक में सबसे ऊंचे 28% के कर स्लैब को कम करने के लिए चर्चा चल रही है। इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा था कि 1200 से ज्यादा चीजों पर और सेवाओं में से 99% पर 18% या उससे कम GST लगेगा। एक अधिकारी ने भी कहा था कि वाहन टायरों पर 28% GST से आम आदमी प्रभावित हो रहा है। ऐसे में जीएसटी परिषद की बैठक में मुख्य ध्यान आम आदमी पर GST का बोझ कम करने पर है। अगर चर्चा में GST को कम किया जाता है तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। जो दर्शक HCN News पहली बार देख रहे हैं वो चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। धन्यवाद।